क्या आपको भी कभी किसी मीटिंग में डेटा प्रेजेंट करना होता है और आपको लगता है कि मैं अपने ओडियंस को प्रेजेंटेशन कुमा में नहीं डालना चाहता हूँ तो यह वीडियो आपके लिए हैं जहां पर हम बात करने वाले एक बहुत ही स्पेशल टॉपिक और अगर अब ही तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है इस टाइम तो दू दैट राइट नाओ फर्ट कीजे एक मीटिंग में आप जा रहे हैं और वहां पर जो पहला प्रेजेंटर है वह आपके सामने बहुत सारा कॉंपलेक्स ग्राफ और चार्ट और बार लेके आता हूँ कहता है देखो how easy it is और दूसरा बंदा आता है जो आपको सब कुछ नहीं दिखाता है आपको सिर्फ वही दिखाता है जो आपको जरूरत है आपको वो सारी चीजे बताता है जो आपको चार्टनी चाहिए और उसके साथ साथ आपको बताता है कि इस चार्ट का importance किया है now मैं bet कर सकता हूं कि अगर even if it is the same presentation because second person ने data storytelling use किया है you will remember it much more right तो हम बात करते आईए कि ऐसे पांच strategies जो आप use कर सकते हैं अपनी data presentation में ताकि आपका जो next presentation हो वहाँ पे आपके जो stakeholders हैं वो आपसे बहुत खुस हो और impress हो और आप को से benefit मिले let's get started तो जो सबसे पहली चीज आपको करनी है जब आप data present कर रहें आपको पता होना चाहिए कि आपका audience कौन है for example अगर आप CXO CEO CIO CMO के सामने present कर रहें वह आपका छोटा data individual नहीं देखना चाहेंगे वह जानना चाहेंगे कि ट्रेंड क्या है क्या नया investment कर सकते हैं क्या नहीं opportunity है क्या roadblocks है अगर उनके सामने आप यह micro details देने लगें दे विल नाट बी इंप्रेस्ट तो knowing your audience is very very important especially अगर आप बात करते हैं मिले management के they might want to go in much more details they might want to go into root cause as well and similarly अगर को entry level का है they will be concerned about their own bubble तो जब भी आप present कर रहें knowing your audience really helps because उसके हिसाब से आप data को present करेंगे कि आपको micro level का data दिखाना है कि macro level का दिखाना है so that is number one knowing your audience number two जैसे मैंने बोला था पहले example में कि अगर आप जस्ट आगर के PPT and graph and all दिखा देंगे sometime it becomes boring and मैं ऐसी बहुत-बहुत सारी meetings में गया हूं जहां पर लोगों ने कोई context नहीं दिया कोई hook नहीं दिया and they immediately start welcome everyone let's start the monthly meeting and we are going to discuss and it's a boring one and you are tuned off in five minutes so what can you do अगर आपको अपने presentation को data storytelling को effective बनाना है you got to have a hook आप अपने data के लिए ऐसा कुछ perspective निकाल के लाइए ताक कि वो audience excited हो जो लोग बैठे हैं you might say that आज हम आपको इसी special trend बताने वाले हैं जिसको capitalize करके हम अपना profit 20% बढ़ा सकते हैं और वेन्यों से देस पीपला excited ऐसा क्या बताने वाला है या आप बदा सकते हैं आज हमने एक root cause identify किया है जिसके कारण हमारा bottom line 20% impact हो रहा है अगर हमने इसको सुधार कर रहा है तो हमारा profit 15% बढ़ जाएगा नो वेन्यों से दाट इस सेटिंगे कॉंटेक्स और हुक और पीपल एक्साइट तो नौ मोर्स नमबर तो इस टार्ड विद एक कॉंपेलिंग हुक एक कॉंटेक्स दीजिए एक हुक दीजिए नमबर त्री जो की बहुत दी ऑवियस है बट फिर भी लोग नहीं करते हैं औ लगता है हम कितना कुछ दिखा दे उसमें कितने सारे अलग-अलग चार्ड दिखा दें ग्राफ दिखा दें खतरनाक सी जारगन दे दें विद्धाउट नौइंग आवर ओडियंस अगर ऐसा होता है तो आपकी अच्छे चांसे ने कि आपका ओडियंस प्रेजंटेशन को मा में चले जाए अगर आपको यह नहीं पता है प्रेजंटेशन को मा क्या होता है गोण गुगल इट विल गेट सम हिलारियस आंसर्ट आप उसके सामने सिंपल बहुत ही इजी बहुत ही इनो डाइजेस्टेबल फॉर्म में डेटा या ग्राफ या बाहर और उसके लिए जो रिलेवेंट है वही आप दिखा रहे हैं इस्टेड आप शोइंग 10 अदर तिंग्स नमबर चार और दिस दा क्रक्स आफ दिस विच इ हमारी वेब साइट पे जो होते हैं वो तीन गुना बढ़ जाते हैं और बेस्ट ऑन दिस वाट वी रिकमेंट कि जब हमारा हॉलिडे सीजन आए तो हम अपने सर्वर की कपैस्टी डबल कर दें क्योंकि हमारे हिट्स तीन गुना होने वाले हैं इंस्टेड आप जशोइंग लिंक नहीं देते हैं जहां पर हम एक नरेटिव नहीं सेट करते हैं स्टोरी नहीं सेट करते हैं उसके कारण हमारे यह प्रेजंटेशन फेल हो जाते हैं तो जब भी आप एक प्रेजंटेशन देने जा रहे हैं तिंक अबाउट इट कि आप क्या स्टोरी राइन हैं क्या इ use and that is called engagement and interaction अगर आपको अपनी मीटिंग्स को अपनी प्रेजंटेशन को डाइनमिक बनाना है बहुत ज्यादा इंगेजिंग बनाना है तन यू आप टो प्लान यू कन दो पोलिंग यू कन दो कोई यू कन आप पीपल तो यू चैट यू कन आस पीपल तो दो सम अक्तिविटी इस के स्टडीज बट दो मोर यू प्लान देटर यू विल बी अबल तो इंगेज अगर आप सिर्फ वन वे इंफरमेशन ट्रांसफर करोगे देन यस जैसे मैंने पहले बोला तीसरी बाव लाओ आपका ओर्डियंस प्रेजंटेशन को मा में जा सकता है अगर आपको अपने आपको अपने और इंगेज करना है तो आपने इंगेशन को बोलना है कि मॉह कहां पने को सिसी? आप जितना प्लान करके इंगेज करेंगे उतना ही आपका इंट्रेक्शन इफक्र्टिव होगा उतनी आपकी स्टोरी टेलिंग टॉर गलास की हो जाएगई तो यह थे हैं वारी पांच स्ट्राइजीस नमबर वन नो यूर ओडियंस नमबर टू स्टार्ड विद अ कंपैलिंग होक नमबर त्री कीप इट सिंपल एंड रिलेवेंट नमबर फोर टेल अ स्टोरी विट यूर डेटा और नमबर फाइव प्लान यूर इंगेजमेंट एं मैं जानतों आपसे बहुत सारे लोग यह वीडियो देखते हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ के साथ मुझे बताइए कि और कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिस पे आप वीडियो बनाना चाहते हैं आप चाहते कि मैं वीडियो आप वो इंटर्वीव डिटास टोडिलिंग लिडर्शी प्रेशंटेशंटेशं इंटर बस्नल ग्मिनिकेशं इसे कॉंसे तॉपिक्स पे आप मुझे जादा सुना चाहेंगे यह वीडियो लॉफ तो इंटिल नेक्स ताइम टेक्राइब केर जसे एंसे बलस्टेश्यू in the next video